कि अधिए आधिए प्रिया जोगे हैं सब्सक्राइब कर दो जरनी काफी अच्छी रही है क्योंकि मैं एक नॉन पैजंटरी बैकग्डाउंड से हूँ तो काफी नया था मेरे लिए सब कुछ क्या करना है कैसे करना हर दिन कुछ नया सीखने को मिल रहा था हाला कि मैंने पिछले साल ही शुरू कर लिया था अपनी ट्रेनिंग इसके लिए कि मैं तो पूरा साल उसी में चला गया कि किस तरीके से मिस इंडिया ना यह और किस तरीके से भाँ पर जाए की परफॉर्म करना तो जौन ही काफी अच्छी रही है मेरी इसले साल मतलब लोग है कि बहुत सारे लोग को जो हम इंटरीव करते हो करते हैं तब आज हमारा गे सपना जाके पूरा अज आपने से एक साल ही निए ट्रेनिग कि एच अचाए? हाँ तो बचपन का कोई सपना नहीं था मेरा क्योंकि मुझे पता ही नहीं था इस बारे में मुझे पता था कि Miss World Miss Universe है बट वो होता क्या है कैसे होता है इसके वारे में कोई आइडिया नहीं था तो जब माँशी चिलर क्राउं जीते थे तब मैंने इसके आरे में रिसर्च की क पर काम करना होता है तो इसके बारे में जब मैं रिसर्च कर रही थी तब जाके मुझे लगा कि शायद मैं भी यहां पर एक ट्राइड दे सकती हूं मेरा इंट्रस्ट डेवलप होना चालो हो गया और इससे दएकिस मैं अना पैशन डेवलप किया वहाँ पर और फिर मैं मैं जब सिया कॉ निऍट रही पर अगल रही जब से बारे आपक्व हूँ रहाेताशन को पह सकते है रुट बने पर एक अपर एसर झालगा यह जब अडुशन नहीं होगा शायद या कुछ तो गलत हो रहा है यह मैंको लगता है कि हम सारी 30 लड़कियों के दिमाग में एक ना एक बर तो आया ही होगा क्योंकि होता है हमेशा सारे हर दिन एक जैसा नहीं होता है कभी ने कभी हम लो फील करते हैं कभी एक तो हम फामिली से भी दूर है और एक महीने से हम उनसे भी दूर है तो कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ चीजे नहीं होती क्योंकि जरूरी में सब से सब कुछ होगा तो इस टा तो कॉंटेस्ट के टाइम पे तो हम हमारी शूट्स ट्रेनिंग इन सब में ही बिजी तवाल सी आपका मदलब हमारा इंटर्यू कोई या अच्छा फिनाले के दिन? तो फिनाले के दिन तो सबसे अलग अलग तरी कि मेरा भी एक सवाल था जिसमें मुझसे पूछा था कि जब 25 साल हो गया था ऐश्वर्या राय और शुष्मिता सीरिन को जीते हुए तो मुझसे पूछा गया था कि आप किसकी बायोपिक में काम करेंगे और क्यों तो तब मैंन कि आपको कुछ पर्फेशनल लाइफ पर्सनल लाइफ मेंटेन करते है एक प्रॉपर ब्लेंड है कि मॉडर्णिटी और अपनी ट्रेडिशनल वाल्यूस किस तरीके से साथ में लेकर चलना है तो मैंने उनसे सीख है तो अगर मुझे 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 मुझा मिलता है इन बनों तो हम 30 contestants हमें उनसे मिलने का मौका मिला था वीच में लखी ली तो हम उनसे जब मिले थे तब उन्होंने कहा था कि तुम जैसे हो वैसे ही रहो और उसमें जितनी इंप्रूमेंट हो सकती ही वो करो अगर अगर अपने अपको बदलोगे तो नहीं होगा उतना बर लेकिन तुम जैसे हो वैसे ही रहोगे और अपना जो तुम हो असलियत में तो तुम आराम से जीत पाओगे तो वो एक थी जो मुझे बहुत जादा मोटिवेट कहती थी वो बात और मिस्वर्ड जो रहीं करंट मिस्वर्ड वैनेसा वो वहापे थे साथ में 2017 की मिस्वर्ड मानोशी चिल क्योंकि अब आपनी जीती है तो आपके फैमिली में में सब्सक्राइब साथ मेरा नाम अनूंस किया था तब वो ओडियंस में बैठे होगे थे साथ में काफी जादा खुश होगे थे मेरी मम पपा दोनों उचल उचल के नाचने लग ग गए तो मुझे दिख रहा था कि पता चल रहा था कि उनकी बेटी जीती है इतना खुश थे वो लोग हापे तो काफी खुश है अभी फिलाल वो मेरा वेट कर रहे कि कब मैं घर पर आऊ और उनसे मिलो क्योंकि अभी तक हम उनसे मिले नहीं है तो बस मैं भी excited हो कि कब जाके मैं उनसे फटाफट से मिलो और एक अच्छा सा फामली टाइम स्पेंड करूं तो मुझे लगता है पहले मुझे मेरी पढ़ाई कंप्लीट कर लेनी चाहिए उसके बाद में तो जैसे options आते है वैसे और Bollywood में तो पर चाहिए पर लड़कीों का इंटरस्ट होते है यह बट दीपेंड करता है कि हो कौनसे सिच्वेशन पर अर उस टाइम पर हम उस चीज के लिए रेडि है या नहीं तो फ्यूचर पेंड करता है वहलार तो मिस्वड़ ऑर पढ़ाई इंपोर्टेट में अब हुआ है मैं तो फीमेल में मैं दिपिका पादुकून की बहुत बड़ी फैन हूँ और मेल में चाल्डवूड क्रश है शाहिद कपूर तो उनकी मैं फैन हूँ तो यह दोनों मेरे फेवरेट हैं बॉलीवोड मैं और फेवरेट पॉलिटिशन? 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 क्योंकि मैं पिछले पात साल उन्होंने जब देश को चलाया तो उस ताम पर मैंने जो इंप्रोव्मेंट्स देखी जैसे मेरे पापने मुझे बताई क्योंकि उसके पहले तो मैंने थान दिया नहीं तब तो हम छोटे थे स्कूल में थे तो इतना मेरा ध्यान जाता नहीं था बट जब इनके डेवलेपमेंट्स तो पापा जब बताते थे के पहले क्या था और अब क्या चेंज आया है तो जब मैं वो चेंज देखती हूं हमारी कंट्री का तो मुझे लगता है कि हां उनमें वौ बात है जो आखा जूव्य नगता हूं किस तरीके से हमारी जो कट्रीह उसको डेवलप करना है उन्हें तो वो एक ऐसे इंसान हैं जो सब कुछ कर सकते इसलिए मैं जो बहुत जादा इंस्पाइर होती हूं जो उनकी capabilities है, उनके उपर वो हमेशा खरे होता है. तो हमेरा हिंदुस्तां में देखे हैं, बहुत सारी problem होता है. अगर सुमन जी को मुखा अगर इंडिया के लिए कुछ करने हैं, तो ऐसा क्या कुछ होगा? तो सुमन जी इंडिया में बदलाओ करना जाएंगा? इंडिया, मेरा जो beauty with a purpose project है, वो है spreading awareness about gender equality. तो क्योंकि मैं राजस्तान से हूँ, तो भाहा पर अभी ऐसा नहीं कि सबको equal status मिलता है. तो मेरा project वही है कि spreading awareness about gender equality, जो अभी फिलाल women empowerment के stage पर है, जहांपर हम लोग फिलाल women को एक equal status पर लाने की कोशिश कर रहे हैं. तो मैंने वो प्रजेक्ट अपने गाह से ही शुरुवात की उसके आरवे बात करना, क्योंकि मेरे घर में मैंने कभी कोई inequality नहीं देखी, मेरे भाई और मुझे एक ज़सा treatment मिला है मेरे पेरेंट्स के दरव से, तो वही हम लोग आगे जाके लोगों से बात करके उन्हें बताना चाहते हैं क्योंकि जब तक mentality change नहीं होगी, तब तक कुछ बदलने नहीं वाला. तो एक नजरिया बनाना है कि सब इंसान है, किसी को लड़का ये लड़की की तरफ से मत देखो, सब इंसान है वो देखो. आकरी सबारी है कि फेरेट क्रिकेटर अर अगर आप क्रिकेट देखी हैं? नहीं, मैं क्रिकेट पैन नहीं हूँ. मैं अपने इसमें, अभी हमारी विनिंग उसके आद में हम सारे इंटराक्शन से बिजी और क्रिकेट पैन नहीं हूँ. कभी इदर उदर थोड़ा सा भाई मेरे क्रिकेट बहुत देखते हैं, तो उनके साथ थोड़ा वो देख लेती पूपड नहीं. प्लेयर के नाम पता है, पिड़ क्रिकेट पैन नहीं हो, क्रिकेट में तो बहुत ही पुरी हो, उसके और में तो कुछ नहीं हो. तो पिलाल अब में इंडिया को रेप्रेजन करना तो बहुत बड़ी रेस्पॉंसिविटी है है, तो मेरा पहला फोकस यही रहेगा कि मैं इंडिया को एकदम अच्छे से जान लू जो करेंट अफेर्स है या फिर जो भी अभी हमारे देश में चल रहा है जिन चीदों पर फोकस करने की जुरत है क्योंकि इंडिया को अगर रिप्रेजन करना तो इंडिया को जानना बहुत ज क्योंकि हर दिन हमारे पाजन के टाइम हर दिन बहुत सारी चीज़े होती थी, every day we used to have so many activities कुछ नया सीख थे एं इत्ती सारी लड़किया थी जिन सामने क्या कुछ नहीं सीखा है तो इस पूरी जर्णी में बहुत कुछ सीख और एंड में जाकर के जब हमें क्राउन मिलता है तो अच्छली लगता है क्यू हूई इस सो बहुत पूल्चा अच्छा तो इस होती बहुत जो आपका नाम अंस्में क्या हूआ कई आपका दी ओपलो को वाठी लगता हूठ है हूआ है टा इस लगताए गओ का देख ने है तो किनि एकफ्ल मुवत थी जर्ड़ कुफ भाठ छुत ख॥ीर लगता हूआ हूआ टो यव मैं बहुत खुछ थी, मैं आपको Q&A भी बहुत बढ़िया गया तो उसके बाद तो I was happy कि यार कभ रिजल्ट अनाउंस हो जाता कि मैं जा के ग्राउंस दूख दूख तो रियाद एक grand finale से जस पेरे मैं ऐसे बोल रही थी यार पता नी top 12 में भी होगा कि नहीं पिर इसको मैं लिसन डों वरी हम भूट तो नहीं है ही लेकिन बढ़िया करना पड़े का ताकि आगे जा सके तो नहीं है तो नहीं है विए पिर हम एक दूसरे के बाजू में ही रहे है से गार किस तरह के क्योंगे पूछे कैया आप लोगो से लाए सी किस रिया मैं अभी तो टॉफ सबया तो एव में to ask me a question so my question was that what according to you is the biggest challenge which women get to face all across the world so it like I took a moment to think over it and so I didn't answer generalised answer I just said lack of acceptance is something according to me which women get to face in whichever field they choose to go ahead in so that is something that we really need to work upon as a society we need to work upon being accepting and empowering towards each and every human being around us so I got a lot of applause for that so I was very confident in the top six and what's the question Sunil Chetri ji me and question on the question on the question I was asked for football I was asked for three things that happen in a person so that he can improve in any career and be successful three qualities every person should have so I had the answer to this that the first thing that they need is passion and junoon which you would have a job to get into and if you don't have a job then you can improve in any field that you should drive from inside you should be happy which is happiness so if you are not happy with that you are not happy with what you are doing so you should do so well that you can improve in any way to your job it will not do well to your job as well as well as hard work क्योंकि किसी भी चीज में अच्छा करने के लिए आपको मेहनत करने की बहुत जादा जबेत है चलिये, लाइक यह कितने दिनों की प्रैक्षिस थी आप लोगों की? आप पाज़ेंट वस फॉर 40 देज और 40 दिन हम लोग बंबे में रहे हैं में अच्छोँ करने करने की रुंचा हैं इक सॉर प्रैंट जी से ने कुछा लोगों की इसा फेरेट भूड क्या आपलोगों का लोगों का हॉड भी खाती है जबी मौका मिले आपका कायों हैं वह जटेंए के लिए सबस्ठीत थे और भी यह तूट रहा है तो अफ्टर शिट दूट सबस्टाएं के यह समय कि मेल का नहींट थे नहीं अगा किस दूट इना था क्या श्रुट धूटता सबना है जब आपके फैंली मेंबर आगे नहीं थे उटो मुझे नहीं था लेकिन उनका क्या रियक्शन था जब आप लोग का नामा आपस्मेंट के रही था माता पिता मेरी बैन और मेरी बहुत सब बाई पर ही थे मेरी मासी भी थी हाथ तो सब आये थे भी इसलियतरोव नाम का जैसा शर्ड़ नहीं में आयोग का अ फोती की थेलो Protect मेरी बहुत कि मैं भी थेला को अच्छा लगे लिदrick our लेक्राष्यों हां फ्ही थेओ हरे बाप मेरी अपकियोगय competitor I was in okay with itめ golgaे बाट बुरा वैसे लग्या अड़ की यार हुने चाही है आपन से अपनी लैंगोइस में आपने कुछ आपनी लैंगोग में कुछच पसंदे कोवा कहा विभी सी को SOO अपनी पसंद उपरी प्रश्वारी क्योंकि आप भीहाज से आती है और आप चाथ इसगर से तो आपनी लैंग्वेज में कुछ आप लोग बोल सकते हैं? कुछ भी? कुछ भी? तुझे स्वीट पसंदे है अगर आप गर में आप जैसे बाते करते हैं? अगरो भी इस शी माराश्टीन अगरो आप जाना जाना पसंदे हैं? जाना जहां पसंदे हैं? मैं गोंगी देरादू में दो साल पढ़ाई की है तो मेरी फेडरी जगा रही है क्योंकि बहुत सुंदर है चले कारीम की प्रब्लम है बस जाते हैं यह जाना चाहिए कि कि आप जो है अब जाना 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 हम जो है तो कैसे चल्म के तयारिय में यह जो है और जुट आप पर अषबत करने में उड शूदा हमारी अब शरू होगी लिए वरक दिन ने तो अच्छे से च्रिंड ओकी बड़ता है हमारी हर चीज में नहीं होगी तो बहुत बड़ी बात हाँ तो अभी तो काफी और ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी मैं कहुंगी, all three of us we need to give our 200% every single day so I just hope that we get three international crowns this year I wish अभी जल्दी होगा बस जाते है आप आपके अपने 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 आपने अपने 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 मेर फिम्ल बड़ा दिगे so my favorite actor is Ranveer Singh and Vicky Kaushal and favorite actress Priyanka Chopra Vicky Kaushal, I think Yeah? He was aisto, you! Hahan?! Yes, why not? I had a segment on the conversation where we had to interact with him तो ही गेवस चॉकलेट जो टॉप 6 थे तो विकी कॉशल के साद हमने डांस भी किया थोड़ा से भांगडा किया तो वाव मेर तो दिन बंग गया था रिष्टिक रोषन है हमेशे बचफंस पर हमेशे लुकी चान मानती हूं कि एग्जाम से पहले भी मैं हमेशे उनकी मोवी देखते जाती है सुबसे घुश हुआ है मेरी ममा से पूश है क्लास 2nd 3rd 4th 5th मेरी मैं से सुबसे दी फुर अकलाओ उख जाओंगे में की मोवी देख कहा नपोरे कि कहा नपयार है और फिर मैं और एकसा देने छाट सिर्फ कहा नपयार है विश्टा नपयार कि तो बहुत में थाउत नहीं है भुछित तो श्टि का जुन्यप माईब एक रखता एकली जाए ठाज नपग सुछ। हर्ण शार्ण है ठीक दो स्थाप्स पूंग था लुए था है झाम में फूर्ण है इस समय प्रवादी और क्या है इससे हो अन्या है आरो ना समट वाय है छॉटल समय दो फटे जली पन एच्त Shhh उंभी लिखाल हृँ आसी होती हो एक प्खिवर दिन ओक समझ अरए इसरो नहीं कहा दो किγंशा है और जाद है होगे तैयों है कि असद इस maturity हाथ दी का आढ़ा पर दो चाला प्रीगो जरा हहा通 इता है? याग जर रटूए जर वाँ जर वाँ जर रफ़ हाँ से खार शड़ी जर वाँ जर खाह तो जर जिना सुल जर बग़ इस भी साथ दात हो रहे नहीं मुझे टेंशन होना है रेड़े फम बिचारे बोला ठीक है साफ है शीच होगे हाँ आटाइब मुझे ऐसे एक गंडा मजे पूस कर सकते होगे आप ऐसे भी पीछे से भी कर सकते हैं तीनों तेबल पे गर दो याँ कि अभी खुझे पूसे मान से अभी एक गरी पीछाप पोसे पीछाप पोसे थे जाइए संबढ़ी घुटू तोगेठर, वे रही रुनिग शूत अथैम लाहा का जाए और एनके गार्टूट थेल करने देने वे वे रही रही खुटूटूट है तो-रुटूटर नपर आप सरी करने नियुगतूट खल्ड, खतो का खाटूँ एंड, हमाद एंड, ओक्राइब ऑधर, खहुर। तक्यू, यहा, अग्क्यो तक्यो, जाद हो जाद को? जुट्छाँ अबसलिए यहाद है? चोड़ा हमेवाद व्हाद है? दोगी दोगोगा, जाद हमेखा? आजय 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 एंड शुब्सक्राइब टीव नेक्स्ट वालीवूड